हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। मैं station master K R Saini K R education पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे फिर से आपके कुछ जनरल डाउट मैंने यहाँ पे उठाए हैं और उन पे अपन जो है वन बाय वन चर्चा करेंगे डिटेल से, उसमें जो है क्या कुछ हो सकता है। तो यहाँ पे लगभग जो है दस सवाल आपके मैंने यहाँ पे उठाए हैं और बहुत सारे जो है कमेंट्स इन पे आ रखे हैं, तो आप सभी लोगों के लिए जो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा वीडियो, तो अंत तक जो है जरूर देखें। साथ ही हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर ले, वहाँ पर काफ़ी सारे station master जो है आपस में ग्रुप में डिस्कस करते हैं, तो आपको जो है टेलीग्राम का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जो है ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही जो है चैनल को आप नए हो तो चैनल को subscribe जरूर कर ले। चल तो चलो दोस्तों, सबसे पहले अपन देखते हैं आपका जो है फर्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे जो है cctc और senior cctc की training के बारे में बहुत ज़्यादा बार पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ, पिछले भी कई वीडियो में बता चुका हूँ, यहाँ पे आपके senior cctc और cctc की जो है training यहाँ पे ZRTI के अंदर आपके सात डेज की होगी, यानी आपके जो है ये वर्किंग डेज होंगे। और इसके बाद में जो है आपकी पंद्रह डेज की जो है जिस भी स्टेशन पर आपकी पोस्टिंग होगी वहाँ पे आपको जो है पंद्रह दिन की training वहाँ पे लाइन training दी जाएगी। तो देखते हैं दोनों में क्या कुछ होगा। तो यहाँ पे सात डेज में तो आपके जो है बुक वगैरह, आपके टिकट वगैरह बनाना सारा कुछ वहाँ पे पढ़ाया जाएगा, एक तरह से वहाँ पे सिखाया जाएगा। इसके बाद में जैसा कि आपको पता है cctc में, senior cctc में आपको सभी टाइप के पाँच छः टाइप के काम है, वो सभी आपको यहाँ पे करने होंगे। तो स्टेशन पे आपको जो है दो दो तीन तीन दिन जो है वो काम, यानी उन ऑफिसों में आपकी ड्यूटी लगाई जाती है, वहाँ पे आपको जो है training दी जाती है। जैसे कि आपको है दो तीन दिन आपको जो है बुकिंग में आपकी ड्यूटी लगा देंगे, दो तीन दिन आपकी जो पार्सल में लगा देंगे, दो तीन दिन आपकी गुड्स में लगा देंगे, दो तीन दिन आपकी रिजर्वेशन में लगा देंगे और दो तीन दिन जो आपकी इंक्वायरी में लगा देंगे। तो इस प्रकार जो है आपके पंद्रह दिन की जो training होगी वर्किंग डेज, वो आपकी स्टेशन पे होगी और आपकी साठ दिन साठ दिन की जो है ZRTI में आपको सारा कुछ वहाँ पे पढ़ाया जाएगा, सारे एग्जाम वगैरह सब कुछ प्रॉपर होंगे। तो इस प्रकार जो यहाँ पे सेवेंटी फाइव डेज वर्किंग अपन मान सकते हैं और आपको जो है संडे की यहाँ पे ऑफ रहता है, तो इसमें जो है दस दिन और आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो लगभग अगर अपन training माने कंप्लीट training, तो अपन जो है यहाँ पे थ्री मंथ की यहाँ पे training मान के चल सकते हैं senior cctc और cctc की। तो यहाँ पे ये आपका जो है training पीरियड रहने वाला है। इसके बाद में बात करते हैं आपके training के बाद Exam ऑब्जेक्टिव होगा या नहीं। तो देखो यहाँ पे जो है आपका Exam जो है training के बाद में, उसमें आपके कुछ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव होते हैं और कुछ क्वेश्चन जो है सब्जेक्टिव होते हैं। तो हमारे टाइप में, हमारे टाइम जो है वहाँ पे चार पेपर लगे थे और अभी जो नए बच्चे जा रहे हैं, तो जैसे कि अभी नए आए हैं डिपार्टमेंट Exam से, तो उनसे मैंने पूछा तो वो बता रहे हैं कि हमारे जो है अभी तीन Exam लग रहे हैं। हो सकता है आपके टाइम में फिर चार या पैटर्न चेंज हो जाए, तो तीन या चार आपके यहाँ पे Exam लगेंगे। तो सबसे पहले जब Exam लगेगा तो आपको जो है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पेपर आपको वहाँ पे दिया जाएगा। तो ऑब्जेक्टिव पेपर में कुछ क्वेश्चन रहेंगे आपको, वो सारे जो आपको सोल्व करके आपको टिक करके और आपको वापस जमा कराना होगा और उसमें जो है आधे घंटे का आपको जो है टाइम दिया जाएगा, तीस मिनट का। तो इन तीस मिनट में जो है आपसे वो पेपर वापस ले लिया जाएगा। उसके बाद आपसे जो है सब्जेक्टिव पेपर का वहाँ पे सब्जेक्टिव क्वेश्चन का वहाँ पे आपको पेपर दिया जाएगा और जिसमें कि तीन या चार क्वेश्चन रहेंगे, बड़े क्वेश्चन रहेंगे और उसमें जो है आपके अथवा में रहेंगे, यानी और में रहेंगे। उसमें आप जो है आपके चॉइस के अकॉर्डिंग आपको जो क्वेश्चन आता है वो वहाँ पे कर सकते हो। तो इस प्रकार जो है आपके ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों टाइप के यहाँ पे क्वेश्चन आने वाले हैं training के Exam में। तो I hope ये जो आपके डाउट है क्लियर हो जाए गया होगा कि आपको जो यहाँ पे दोनों टाइप के क्वेश्चन आगे आएंगे। इसके बाद बात करते हैं during duty SM को कोई डिस्टर्ब करे तो SM के पास क्या Power है। ये भी एक जो है कैंडिडेट ने ये comment कर रखा था और बहुत अच्छा comment है। तो देखो यहाँ पे station master की जो जॉब है बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है। तो पहली बात तो जो है आपके ऑफिस में विदाउट परमिशन के कोई पैर भी नहीं रखता, यानी आपकी परमिशन के बिना पे कोई नहीं आ सकता। अगर आप मना कर दोगे तो आपको जो डिस्टर्ब कोई नहीं करेगा। दूसरी बात, अगर वहाँ पे जो एस एन टी वाले हैं, आपके पी वे वाले हैं, अगर ब्लॉक वगैरह मांग रहे हैं और आपको लगता है कि ब्लॉक नहीं बन रहा है तो आप जो है स्पष्ट उनको जो है मना कर सकते हो। ये आप में Power है। अगर आप मना कर दोगे तो आपसे जो है किसी प्रकार की वो कोई डिबेट नहीं कर सकते, किसी प्रकार की बहस वो आपसे नहीं कर सकते। आप मना कर दोगे कि भाई आपका जो है ब्लॉक अभी बन नहीं रहा है, हमारे यहाँ पे गाड़ियाँ हैं, हम आपको ब्लॉक नहीं दे सकते, लेकिन अपन जो है वहाँ पे अपनी गाड़ियाँ वगैरह का जो है आप सारा कुछ आपकी जो मार्जिन देख के आपका जो है ब्लॉक बनता है उसके बारे में आप उनसे बात करोगे, भाई इस टाइम जो है आप ब्लॉक ले लेना, अभी नहीं बन रहा है। तो इस प्रकार जो है आपको पूरा Power है, आपको यहाँ पे कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, आप मन उनको मना कर सकते हो। इसके बाद में बात करते हैं कि क्या junction station पर जो है एक टाइम में एक ही station master होता है क्या। तो दोस्तों ऐसा नहीं होता है, जितना वर्कलोड बढ़ता जाएगा स्टेशन मास्टरों की जो है संख्या यहाँ पे बढ़ती जाएगी। जैसे कि रोड साइड स्टेशन जहाँ पे गाड़ियाँ बहुत कम होती है तो वहाँ पे दो ही station master होते हैं, एक डे में करता है, एक नाइट में करता है और बारह बारह घंटे की यहाँ पे ड्यूटी होती है। इसके बाद में जंक्शन स्टेशनों की बात कर लेते हैं, उनसे थोड़ा मेन लाइन के स्टेशन की बात करते हैं तो वहाँ पे आठ घंटे का रोस्टर होता है, तीन station master होते हैं जो आठ आठ घंटे की ड्यूटी करते हैं, साथ ही एक जो है आरजी होता है जो इनको रेस्ट दिलाता है वो, तो वो तीन या चार वहाँ पे पोस्ट होती है station master की जो मेन लाइन के स्टेशन होते हैं। इस यहाँ पे जो बड़े जंक्शन स्टेशन होते हैं वहाँ पे जो है एक टाइम में दो या दो से अधिक station master काम करते हैं और वहाँ पे जो है आपके दो टाइप के स्टेशन होंगे और इंडोर और आउटडोर वहाँ पे अपन बोल दिया करते हैं। तो इंडोर और आउटडोर में जो डिफरेंस होता है वो होता है यहाँ पे इंडोर में जो है, इंडोर वाला जो है यहाँ पे आपके सिग्नल वगैरह देगा गाड़ियों को, यानी सिग्नलिंग का सारा काम जो है इंडोर में रहेगा। पैनल रूम हो गया, गेटों की जो है ऑपरेटिंग गेटों को बंद कराना खुलवाना, ये सारा काम जो है इंडोर वाले का हो गया। इसके बाद में आउटडोर वाले का बात करें तो आउटडोर वाले का जो ऑफिस होता है प्लेटफॉर्म पे होता है, इसका जो ओवरऑल सारे स्टेशन का जो इंचार्ज होता है एक तरह से सारा कुछ मैनेजमेंट इसी को करना होता है। जो गाड़ियाँ जो है कौन सा कोच कट रहा है, लग रहा है, क्या करना है, सारा कुछ मैनेजमेंट इसी को करना है। कौन सा काम प्रायोरिटी पे कराना है, कौन सा डिले करना है, गाड़ी को टाइम से प्लेटफॉर्म पे लगाना है, अनाउंस और प्लेटफॉर्म वगैरह चेंज भी आउटडोर वाला करवा सकता है सुविधा के अकॉर्डिंग। अगर किसी प्लेटफॉर्म पे ऑलरेडी गाड़ी खड़ी है और उसका जो नॉमिनेट प्लेटफॉर्म है उस पर नहीं आ सकती तो ये जो है अपनी सुविधा अनुसार उसका प्लेटफॉर्म चेंज करवा सकता है, इतनी इसकी अथॉरिटी होती है। साथ ही यहाँ पे इसके पास में कंप्लेन वगैरह आती है, टीटी वगैरह की सारी कंप्लेन बुक वहीं होती है, passenger की कंप्लेन सारी कुछ हैंडल करता है। तो ओवरऑल से जो है आपके एसएस की अनुपस्थिति में जो है आपके ये आउटडोर वाला जो होता है ये एसएस का काम करता है, यानी इसको जो है डिप्टी एसएस भी बोल दिया करते हैं। इसके पास बहुत Power होता है और ये ड्यूटी के दौरान सारे आपका जो स्टेशन रहेगा उसमें चाहे टीटी, टीसी, बुकिंग, कोई भी हो, कोई भी डिपार्टमेंट, उनका सबका जो है इस उस टाइम पे जो है ये हेड रहेगा। मतलब किसी की भी कंप्लेन वगैरह आएगी तो यहाँ पे डिप्टी एसएस के पास ही आएगी, आउटडोर वाले station master के पास ही आएगी और वही जो है कंप्लेन का रिमार्क डालता है। कंप्लेन को हैवी या थोड़ा मतलब इजी बनाना जो है उसी के हाथ में रहता है, तो उसको जो है रिमार्क वही डालता है यहाँ पे। ये तो इस प्रकार जो है यहाँ पे डिप्टी एसएस जो आउटडोर वाला है तो उसको बोल दिया करते हैं, वो बहुत यहाँ पे पावरफुल पोस्ट होती है। तो इस प्रकार यहाँ पे बड़े स्टेशनों पे आपके दो या दो से अधिक station master भी काम करते हैं। जैसे कि मेरे स्टेशन में गंगानगर की बात करते हैं, यहाँ पे दो station master एक साथ काम करते हैं। इसके बाद में अगर जयपुर की या और कहीं की बात करें तो वहाँ पे पैनल रूम में जो है दो या तीन, दो से अधिक लोग भी एक साथ ड्यूटी करते हैं। इसके बाद और बड़े जंक्शन की बात करें, जैसे लुधियाना स्टेशन की बात करते हैं तो लुधियाना में एक टाइम में जो है तीन से चार लोग तो जो है पैनल में होते हैं, यानी कि आपके इंडोर में होते हैं, और चार से पाँच लोग जो है आपके आउटडोर में होते हैं और तीन बंदे यहाँ पे क्वेश्चन वगैरह पे होते हैं। तो इस प्रकार ओवरऑल जो है यहाँ पे एक शिफ्ट में आपके आठ से दस लोग जो है यहाँ पे काम करते हैं। तो इस प्रकार आपके जितनी बड़ा स्टेशन होगा उतनी ही आपकी मैन Power वहाँ पे बढ़ती जाएगी। तो ये आपका जो है I hope ये डाउट जो है आपका क्लियर हो गया होगा। इसके बाद में बात करते हैं आपके के जो है leaves, लीव आप अगर छुट्टी जाओ, लीव से लेट रिटर्न होने पर क्या पनिशमेंट मिलती है। तो देखो जैसे कि आप अपनी बहन की शादी है या खुद की शादी है, किसी की शादी है, आप जैसे दस दिन की छुट्टी लेके गए और दस दिन में आपका काम हुआ नहीं और आप जो लौट रहे हो पंद्रह दिन की, तो उसमें जो है आपको क्या पनिशमेंट वगैरह मिलने वाली है, इस बारे में भी कुछ कुछ लोगों ने जो है comment किया है। तो देखो यहाँ पे कोई पनिशमेंट वगैरह तो मतलब अगर प्रशासन चाहे तो आपको पनिशमेंट यहाँ पे दे सकता है, लेकिन यहाँ पे जनरली किसी को पनिशमेंट मिलती नहीं है, वो यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा जो आपकी एबसेंट लगती है। तो एबसेंट को जो है बाद में आप जो जेन्युइन रीज़न दे के और एप्लीकेशन दे के एस एस सी फॉरवर्ड करवा के और आपके डी आर एम ऑफिस में भेज दोगे तो वो जो एबसेंट लगी है आपकी जो है छुट्टियों में सैंक्शन हो जाती है। तो इतनी बहुत ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं होती है। और दिक्कत वाली बात जब होती है जब आप एबसेंट होते हो, आप मान लो आपकी एक भी छुट्टी सैंक्शन नहीं है और आप फिर भी घर चले जाते हो, तो वहाँ पे जो है आपकी एबसेंट लग जाती है। हाँ, इमरजेंसी केस में चले जा सकते हैं, जैसे कोई डेथ केस वगैरह होता है तो उस केस में अगर आपकी छुट्टी भी सैंक्शन नहीं है तो आप जा सकते हो। बाद में जब एबसेंट लग जाती है तो आप आके जो है जेन्युइन रीज़न दे के अपने एप्लीकेशन को ऐसा से फॉरवर्ड करा के डी आर एम ऑफिस में भेज के आपकी एबसेंट जो है उनको आप अपनी छुट्टियों में कन्वर्ट करवा सकते हो। तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पे नहीं है। और आपकी जो leaves है दो तीन दिन की, आप दो चार दिन लेट आ रहे हो तो उसमें भी आपकी जो है एबसेंट लग जाएगी, तो उसको यहाँ पे आप सही करवा सकते हो जेन्युइन रीज़न देके। बाकी यहाँ पे पनिशमेंट भी मिल सकती है, लेकिन आपका कारण अगर जेन्युइन रहेगा तो आपको पनिशमेंट नहीं मिलेगी और आपकी जो एबसेंट है एल ए पी में कन्वर्ट हो जाएगी।
इसके बाद में बात करते हैं अपन station master से गुड्स गार्ड या एलपी में कैसे जाए। तो मेरे को एक चीज़ ये समझ में नहीं आ रहा, नहीं आ रही कि station master बनने के बाद में आप जो है गुड्स गार्ड में और एलपी में क्यों जाना चाहते हो, क्योंकि यहाँ पे जो है जो ऑलरेडी एलपी और गुड्स गार्ड है वो station master में आना चाहते हैं। कई लोग ऐसे हैं जो एलपी अभी बने हुए हैं, station master का इस बार उन्होंने Exam दिया है और वो ड्यूरिंग training है या उनकी दो तीन साल की सर्विस भी हो गई है, तो वो लोग वहाँ पे एलपी की जॉब छोड़ के station master में आ रहे हैं। तो जो लोग station master बन रहे हैं वो एलपी में क्यों जा रहे हैं, ये मेरे को इस चीज़ का समझ में नहीं आ रहा। एलपी की जॉब इतनी भी बहुत ज़्यादा ईजी नहीं है जितना आप समझ रहे हो। वहाँ पे अगर आप रेड सिग्नल को क्रॉस कर देते हो, जिसको स्पार्ट बोलते हैं, इस सिग्नल पास है डेंजर, तो वहाँ पे आपकी जो है डायरेक्ट यहाँ पे बर्खास्तगी जो बर्खास्तगी होती है। और कई लोको पायलट्स की जो है यहाँ पे बर्खास्तगी हो चुकी है इस बारे में। और अगर ड्रिंक आपकी अगर पाई जाती है तो उसमें भी बहुत ही ज़्यादा आपकी जो है खिलाफ कार्रवाई, सख्त कार्रवाई होती है। तो एलपी की जॉब जो है बहुत आसान नहीं है। यहाँ पे station master जो है टफ जॉब है एलपी की। तो एलपी में आप क्यों जाना चाहते हो ये मेरे को समझ नहीं आता। बाकी आप जो है station master से एलपी में डिपार्टमेंट के थ्रू तो जा नहीं सकते, आप जो है वही आपको आरआरबी का Exam देना होगा। अगर आपने आईटीआई वगैरह कर रखी है या पॉलिटेक्निक वगैरह तो आप जो है वहाँ से डायरेक्ट बन सकते हो। बाकी डिपार्टमेंटल से आपको एलपी में जाने का कोई भी आपका रास्ता नहीं है। इस प्रकार डिपार्टमेंट से आप गुड्स गार्ड में नहीं जा सकते, क्योंकि यहाँ पे आपके station master की जीपी बयालीस सौ है और इन दोनों की जो जीपी कम है, इसलिए आप जो है लोअर ग्रेड में डिपार्टमेंटल Exam देकर नहीं जा सकते हो। इस प्रकार इन दोनों में जो है गुड्स गार्ड या एलपी बनने के लिए आपको डायरेक्ट फिर से Exam देना होगा। और गुड्स गार्ड भी मैं बहुत सारे ऐसे लोग जानता हूँ जो गुड्स गार्ड को छोड़ के जो station master में आ रहे हैं। और यहाँ पे अभी हाल ही में जो है एक पॉइंट्समैन था, दो Promotion से गुड्स गार्ड बना, तो उसने गुड्स गार्ड जो है गुड्स गार्ड में ड्यूटी करते हुए station master का Exam दिया और इधर हो गया, तो वो station master में आ गया गुड्स गार्ड की जॉब छोड़ के। तो जब आपको station master की जॉब मिली हुई है तो आप इन जॉब में क्यों जा रहे हो? तो मेरे हिसाब से आपको जो है इसमें नहीं जाना चाहिए जब आपको एसएम की जॉब मिली है। एसएम की जॉब बहुत बढ़िया है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद हम बात करते हैं अपन एसएम ड्यूटी करने के बाद रेस्ट को घर जा सकता है क्या? तो देखो, अगर स्टेशन के नियर बाय अगर आपका घर है तो आप रेस्ट को अपने घर पे जा सकते हो। वैसे तो अथॉरिटी नहीं होती है, आप हेडक्वार्टर छोड़ो। बाकी जनरली कई लोग जो है अप डाउन भी करते हैं अपने घर से, तो आप जो है रेस्ट के दिन अपने घर पे जा सकते हो। इसके बाद बात करते हैं senior cctc की जॉब गर्ल्स के लिए कैसी है। तो गर्ल्स के लिए जो senior cctc की जॉब है बहुत बढ़िया है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं आती इसमें। बहुत सारी गर्ल्स यहाँ पे ये काम कर रही है और हमारे स्टेशन पे भी इसमें आपके cctc में बहुत सारी गर्ल्स यहाँ पे काम कर रही है। और टी टी इवन यहाँ तक यहाँ पे हमारे स्टेशन पे टी सी टी टी भी जो है, है गर्ल्स जो ड्यूटी कर रही है। और आपको अगर बुकिंग वगैरह में अगर आप लगते हो तो वही आपकी जो है आठ आवर्स की ड्यूटी रहेगी पार्सल वगैरह में। और जनरली आपकी जो ड्यूटी लगाई जाएगी वो सुबह छः से चौदह की शिफ्ट में ही लगाई जाती है, यानी आपकी जो है यहाँ पे ड्यूटी दिन दिन में रहने वाली है। और आपका जो वर्किंग प्लेस मिलेगा, आपको जो पोस्टिंग प्लेस मिलेगा वो बहुत ही शानदार होगा। आपको या तो कोई बड़ा junction station मिलेगा या फिर आपको हेडक्वार्टर मिलेगा। आपको यहाँ पे छोटे स्टेशन आपकी पोस्टिंग नहीं दी जाती है और वहाँ पे senior cctc की जो है पोस्ट भी नहीं होती है छोटे स्टेशनों पे। तो गर्ल्स के लिए बहुत अच्छी जॉब है, बहुत शानदार जॉब है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और आपकी जो है सीटिंग जॉब है, बस एक जॉब अगर आप छोड़ देते हो, टीटी की जॉब इसमें अगर छोड़ देते हो तो आपकी जो है सारी जॉब इसमें सीटिंग जॉब है और एकदम ऑफिशियल जॉब है, कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ रहोगे वहीं पर आपकी जॉब रहेगी, वहीं क्वार्टर वगैरह सारा कुछ आपको मिल जाएगा। तो ये जो जॉब है बहुत बढ़िया जॉब है, कोई दिक्कत वाली बात इसमें नहीं आने वाली। बाकी जो station master और फैसिलिटी की बात करें तो station master में जो गर्ल्स रहेगी उनको जो फैसिलिटी मिलेगी उन्हीं को जो है senior cctc वाली गर्ल्स को भी वही यहाँ पे आपको फैसिलिटी मिलेगी। और इस पर मैंने ऑलरेडी एक जो है वीडियो बना भी रखा है, वो आप जो देख सकते हो उसको। इसके बाद में बात करते हैं अपन senior clerk cum typist की जो है training कितने दिन की होती है। तो देखो senior clerk cum typist की जो training होती है दोस्तों, इसकी जो training होती है बीस से पच्चीस दिन की होती है, ज़्यादा दिन की इसमें training नहीं होती है। तो I hope आप सभी के जो है डाउट यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। आप सभी लोगों के जो लिए जो है ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। तो सभी लोग जो है चैनल को like share and subscribe करें। Thank you.